हम सभी अपनी जिंदगी में कुछ बनना चाहते हैं हमारी कुछ लक्ष हैं हमारी कुछ अकांक्षाएं हैं उन लक्ष को पूरा करने के लिए हम कुछ यतन करते हैं पर ऐसा क्यों होता है कि कुछ दिनों के बाद वो लक्ष हमें बेरुखा सा मालूम बढ़ता है हम अपने उस लाइफस्टाल से बोर हो जाते हैं जो हमने उस टार्गेट को पाने के लिए अचीव किया होता है पर ऐसा क्यों होता है कि हम कुछ दिनों के बाद अपनी लक्ष के प्रती जो हमने काम कर रहे होते हैं उससे तूट जाते हैं उससे बोर हो जाते हैं और इन दे एंड फिर से अपनी नॉर्मल डे टू डे रूटीन लाइफ में वापस आ जाते हैं नमिश्कार दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त सर्देव और आप देख रहे हैं हमारा पॉड़काश्ट स्प्रिच्वल साइंस चहां पर हम सिर्फ और सिर्फ हार्ट को स्प्रिच्वल्टी की बात करेंगे आपको जिन्दगी में कैसे सफल होना है उसकी बात करेंगे और को समय के बाद हम अपना इंट्रेस्ट है उस काम में हम छोड़ देते हैं और दुबारा से अपनी नॉर्मल रूटीन लाइफ जीने लगते हैं सपोस कीजी आपको वजन घटाना है आप चाहते हैं कि मैं पतला हो जाऊं आप उसके लिए कुछ डिसाइड करते हैं आप कुछ म किताब पढ़ते हैं जहां पर आपको उसके सुनकर या उसको पढ़कर आप मोटिवेट हो जाती हैं और आपके अंदर भी एक इच्छा आती है कि मैं भी अब रोज सुबा जॉगिंग जाय करूंगा जिम जाय करूंगा और अपने आपको फिट रखा करूंगा बुरी कुछ दिन हमारा इंट्रेस्ट काम होता जाता है और 5-6 दिन उस इंट्रेस्ट से पूरी तरीके से उप जाते हैं और सोचते हैं छोड़ यार यह हमारे बसका काम नहीं है और दुबारा से अपनी उस नॉर्मल डेरुटेन लाइफ में आ जाते हैं तो आज मैं बताऊंगा क कि हम अपने इंट्रेस्ट को कैसे कायम रख पाएं हम अपने इंट्रेस्ट को किस तरीके से अपनी आ अंदर जो आपकी आग है उसको हमेशा कैसे जिला कर रखें हमारी जिंदगी में हमेशा कुछ बड़ा करना चाहते हैं हम चाहते हैं कि हम कोई सक्सस अचीव करें हम टार नॉर्मल लोगों की तरह behave करने लगते हैं ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हम अपने target को इतना बड़ा बना लेते हैं और अपनी जो normal day-to-day जो life है कि जो चीजें हैं उनके प्रति हम ignore हो जाते हैं कहने का भाव है आपका जो test है वो बड़े दिनों के लिए नहीं है कोई event नहीं हो रहा है आपका जो test है वो day-to-day राइट में हो रहा है आप चाहते हैं कुछ अच्छा करना तो शुरुआत धीमे धीमे छोटी छोटी चीजों से करिए आप रोज सुबह उठके जोगिंग करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको रोज अपने day-to-day life में चेंज करना होगा धीरे धीरे आप सुबह आठ बज़े उठते हैं तो धीरे धीरे पहले साड़े साथ बज़े उठना शुरुग कीजिए साड़े साथ बज़े उठते हैं तो साथ बज़े उठना शुरु कीजिए उठते ही जोगिंग पे मजच चले जाएए दीरे जीरे अपने exercise को बढ़ाईए हम जिम में भी जाते हैं मैंने कई लोग देखे हैं एवन कि मैं खुद दो चार दिन गया बड़े जोर शुर के साथ मैंने जिम मारी और तीसरे चौते दिन अपना शरी इतना ज़ाधा दर्द करना शुरु करता है की पांच में छे में दिन हम बोलते हैं कि यार ये हमारे बस की बात नहीं है धीरे धीरे शुरुआत कीजिए एक स्टेप, दो स्टेप आपका टारगेट है कि मैं 500 पुशप डेली करूँ तो उसके लिए सबसे पहले 10 पुशप शे शुरू कीजिए आप 10 पुशप करेंगे आपको अच्छा लगेगा तब आपकी कपैस्टी भी बढ़ेगी अगर आप पहले ही दिन 400-500 पुशप कर लेंगे तो आपका शरी इतना दर्द होगा कि आप अगले दिन उस पुशप को कर ही नहीं पाएंगे इसी तरीके से कोई भी अगर आप काम करना चाहते हैं तो उसे सबसे पहले धीरे-धीरे थोड़ी-छोड़े टुकड़ों में कीजिए छोड़ी-छोड़े टुकड़ों में अगर आप उसे करोगे तो आपका इंट्रेस्ट जो है उसके प्रतीब बनता भी रहेगा उस तो आने रहे हैं तो मैं ये वीडियोस मना के क्या करूँगा तो हम धीरे-धीरे अपनी नॉर्मल ये लुटेल्स लाइफ में फिर से वापस आ जाते हैं और अपना नॉर्मल वही देर से उठना, वही गाली गलोच, वही कामवासना इन सबी चीजों के हम आदी होकर फिर से रह जाते हैं अब मैं बात करूँगा कि इन आदतों के प्रती आपको कैसे सजग होना है अवेरनेस बहुत बड़ी चीज होती है अगर आपको अपने लक्ष बनाना है तो अवेरनेस बढ़ानी होगी Awareness आप कैसे बढ़ा सकते हैं सुभा उठिये अपने तरफ पूरी तरीके से सजग रहिए आप सोचिए कि मैं हाथ भी उठा रहा हूं तो आपको पता होना चाहिए कि ये मिरा हाथ है ये उठ रहा है अगर आप पैर भी हिला रहे हैं आपको पता होना चाहिए आपका पैर हिल रहा है आप अपनी जिन्दगी में इतने जादा aware हो जाईए कि आपको उन सभी चीजों के प्रती आपकी awareness बढ़ जाए छोटी छोटी चीज़े आप बरतन भी धो रहे हैं तो आपका हाथ जो है उसकी आवाज है पानी की आवाज है वो आपको crystal clear सुनी चाहिए आपका हमेशा जो लक्ष है वो आपके हमेशा आँकों के सामनी होना चाहिए उठते बैठते जागते आपको लक्ष हमेशा याद होना चाहिए तब कहीं जाकर आप अपने लक्ष को प्राप कर सकते हैं उमीद है आपको ये छोटी सी बातें समझ आई होगी अगर आपको ये हमारा पॉडकास्ट पसंद आ रहा है उसकी बातें पसंद आ रही हैं तो प्लीज इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिए अगर आप हमारे पॉडकास्ट को दूसरे प्लैटफॉर्म के उपर जैसे स्पॉटिफाइ, खबरी, कुकू एफम ऐसे प्लैटफॉर्म के उपर देख रहे हैं तो प्लीज वहाँ पर नोटिफिकेशन बेल को भी दबहिए तांकि जब भी हमारा पॉडकास्ट आए तो वह आपकी तरफ अराम से पहुँच पाए